चलूंगी कल क्या हुआ है वो थोड़ा सा बताएंगे ताके जिन लोगों ने नियूस फॉलो नहीं की उनको भी पता हो के कल जो टेरर अटाक बताया जा रहे हो क्या है देखें कल एक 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 अटाक वाट एक टरर अटाक एक ट्रॉक जा रहा था राश्वीर आइपल्स के उसमें पांच जवन थे और उसमें से चार की व्यत हो गई है एक घायल है इनिशेली ख़बर कुछ और आई थी बाद मैं पता लगए यह टेरर अटाक है और उसके बाद से मेरे को सोल से बता रहे हैं दोनों साइट अक्रॉस दोनों साइट मीटिंग्स चल रही है पाची चल रही है अपने ही लोगों से क्या फ्यूचर पॉस और ऐसे टाइम पर जब पाकिस्तान ने दो चीज़ें बहुत एविदेंटली बोली एक चीज़ वह जी ट्विंटी का स्वेनगर में समिट पसंद नहीं करते है तो यह हम पहले से जानते थे कि जी ट्विंटी क समिट को किसी तरीके की से कोशिश की जाएगी एक मोटर यह दिखता है तूसरा मोटर यह दिखता है कि पाकिस्तान की गौर्मेंट खुद लेखा सुप्रीम कोड को हम इंडिया अटैक कर सकता है आप इस एलेक्शन को डिले करने अब उसमें अगर यह इंसिदेंट कराया ग राश्मीर में एक बतरी बेचोड़ी हो जाती तो आपी वह ख़बर लेकिन यह नहीं आई यह पाकिस्तान की गौर्मेंट पाकिस्तान ने बोला था कि हमारे पास इंडिया अटैक कर सकता है और अब यह टेंशन दिखा करके इसके में टेंशन बढ़ सकती है और इसे टेंश हम लोग तो शुगात से बोलते हैं पाकिस्तान जितनी भी इंडिया में टेरर डाक्स हुए हैं सबको तो डिनाय करता रहा है कि इसको उसने एक्सेप्ट कर लिया जो इसको एक्सेप्ट करने जा रहा है अब गौर्मेंट ऑफ इंडिया भी अब अपने मोडस ऑपरेंडी च मैं आपसे पूछूँ जैसे रॉइट कह रहे हैं और कहा भी यही जा रहा है कि सबकी नजरें पाकिस्तान की तरफ लग जाती है जब भी कोई इस तरह की बात होती है इस तरह का हाथसा होता है आप क्या कहेंगे कि कौन इन्वाल्व हो सकता है और एकदम से बिलावल बुट ही करती है और देखें बात ही है कि हमें यह सचाई से भागना नहीं चाहिए कि हिंदुस्तान जो है वो अपनी इंटेलिजेंस के फेलियर का हमेशा सहरा पाकिस्तान पर सजाने की कोशिश करता है मतलब आप कश्मीर के दिली के अंदर भी मामला हो जायता है आपको मालूम है कि इसना की बहुत सी हम रहाती है कोई लंच बोक्स मिल जाता है कोई पी-ई-ए का जहाद वाला बचारा गुबारा बेचता है वह भी पकड़ा जाये तो पाकिसान के ओपर अवेला में जाती है तो यह सीरियस इशू हुआ है हम इनकी जो वहां पर जो जो है जिल्की जान ग कि आज ही के दिन वाज चोदरी साथ जो पर बैठते हैं और उनने ट्वीट किया वगाइदा तोर पर और मुखालफत किया इतनी मुखालफत की बाद अजूद अगे बंड़ना चाहती है और सारी चीज़े करना चाहती है तो मेरा दी क्याल है कि हिंदुस्तान को भी इन छो पाकिसान आर्मी से जोड़ के तीन की चार चार लिक निकाल के जोड़ना चाहते हैं तो वो इनकी अपनी वो जरूर हो सकती है लेकिन हां यह हम तसलीम करते हैं कि माजी में इस तरह की इसी चीज़ के अंदर गुसे हमारे यहां पर जो अपने एक्नामिक वार चल रही है कि इस तरह की बार चाहते हैं कि अधिए लोग रोड़ों के उपर लूटाने के उपर आये हुए हैं तो मेरा निक है यहां पर इस तरह की टैंशन के अंदर जहां प्लिटिकल स्टेबिलिटी निया है एकॉनिका मस्टला है स्पीम कोल का मस्ला है हम इस तरह की कुई का वाग्या हुआ इनके गवांडर जो थे किश्मीर के उन्हों ने उसके ओपर कह दिये कि यारी हमारी अपनी देमेदारी नी मैंने कुल डिटेयल बताई कि मैंने बताया आगया आप यह कर लें वो कर लें तो लाइक यह आपको अपना हाउसिंग और करें हर चीज पाकिसा पर डाल कर जो है वो अराम से नहीं बैठा जा सकता है उसके पहले गवर्णर साप की भी उन्होंने बात कि यह बात कि इंटेलिएंस पेलियर हम किसी और पर डाल रहे हैं क्या है यह अजीम बट यह बात पकिस्तारी गोवर्मेंट को बोलना चाहेंगे जो जितने भी अटैक सामने से जो आदमी ब्लास्ट करने आ रहा है अटैक करने है होता है इंटेलियंस पर बेच आटैक नहीं होता से कभी नहीं होता नहीं होता इंटेलिएंस पर लिए उसको दोपने लेके आया थे आपके जर्नलिस्ट के घर में पहुंचा मिठाई को ची किसलिए वह इद की और आर्टी जी स्माइल मारे देखो आज़ी कितने टेस्टी मिठाई दी गाजुकत लिए दी भागदी राम की देख लिए और वह लोग पहले से करते आएं अटल जी तो गए थे बस लेकर के और आपने तो करगिल कर दिया था इसके साथ साथ आज तक हमने कोशिए आपके हां से तो स्टेट्मेंट ही आई कि ना कभी पाकिस्तानी मेरे घर तो मिठाई बेजी नहीं मैं भी पाकिस्तानी हाई कमिशन की मिठाई की इंजार करता हूं हर यह समझें की हम लोग भी कोशिच कर रहे थे आप बोल रहे हैं तो हम भी कर रहे थे हम लोगों नहीं बहुत भार बोला और यह वही बुलावल बुटते तो है मोटी और गुचरी गुजरात वगएरा बहुत बोल रहे थे थोड़ दिन पहले पताने डिप्लमेटिक लैंगेज थी के नहीं लेकिन बोल रहे हैं अब इसके बार पी ऐएफफ ने जिम्मेदारी ली आपने बोला अचा पी ऐएफफ ने जिम्मेदारी ली वो कहां है वो पी ऐएफफ ऑगनाइजेशन कहां की है यूरोप की हो तो बता दीजे कर लेते है शेस्कर लेते हैं इंघ बंख सी रक्षा जेकरसे हें और और आपने पास ही रखा वहता नहीं रखा क्यों नहीं लागता है बंख और उमकराइंगे मैं लोट एक सेकंड रोहित आपका भाशन जो उसे बीच में मैं भी कुछ बोलूँगी आपको याद होगा आपकी वर्थडे थी तो पाकिस्तान से आपको चॉकलेट गई थी और वो बॉक्स अपने लगाए थे तो ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान से लोग नहीं चारे के टर्म्स बेतर हो कि अपने बॉक्स अधान आपने लगाई थी और वह एक दो बॉक्स नहीं थे बहुत सारे थे आपने आपने लगाई थी और एक सब्सक्राइब कर रहा हूं ते क्या वह उसके पैसे गौश्यर्मेंट ट्रेशरी से आये थे नहीं वह गॉवर्वर्मेंट ने जो मिठाई द अधर प्रवामा पर गवर्णर साब ने जवाब दिया अब गवर्नर सहाब ने ये बताया, ये भी बोला, कि अटैक पाकिस्तान की तरफ से हुआ था, ठीक है? अब अगर गवर्नर सहाब कुछ बोल रहे हैं, ठीक है, एक गवर्नर ने बोला ना, अब मैं बाकी स्टेटमेंट्स बता दूँ आपको, युनाइटेड नेशन्स ने क् पाकिस्तान को ऐसी चीज़ों से बच के रहना चाहिए, अमेरिका ने क्लियरली पाकिस्तान को ब्लेम किया था, जर्मनी ने ब्लेम किया था, ठीक है, और यूएन ने, ठीक है, इन सब ने पाकिस्तान को ब्लेम किया था, पुर्वामा के लिए, आप इक गवर्नर को पकड़ लेकिन मैं आपको बता रहूँ आप इन सब को आप भूल जाए उस UN को भी भूल जाए जिसके लिए आप कशिमीर याज रखते हैं उस UN को भी भूल जाए उसके बाद क्या आपके अपने फवाज चौधरी नहीं बोला था कि हमारी हमारी अपनी पुल्वामा वसावर अचीव अच्छा देखें बात ही है कि मैंने पुल्वामा की उपर जो गुवर्णर साब को कोट किया पहली बात तो यह है कि मैंने भी यही अर्ज की है कि फोर ते सेक फफ आग्यूमेंट जो उन्होंने बयान दिया कि पाकिसान ने किया या नहीं किया वह तो एक लाइब बात है उ मैंने दुबारा मुदी साथ को का कि मैंने आपको का तक यह चीजे बेढ़ें तो मुदी साथ निकल के चुप कर जो यह मामला पाकिसान पर पढ़ रहा है तो पढ़ने दो मैं भी यही अर्स कर रहा हूं कि दूसरी चीज़ आपने जो पी एल एफ की बात की थी के बंदे पकड़ना मैं आज आप ही के एक इंडियन टीवी एबीपी के न्यूस के वो बैटा हुआ था यह ब्रेक उन्होंने खबर की कि चाइनीज गोलियां ती जिन से मारा गया है मेड इन चाइना और दूसरी वो पी करते हैं आप उन्होंने जिम्मेदारी के बोल किया सो बात ही है मैं और दूसरा आपने एक तजिरा किया बीच में अटल वयारी बाजपाई साब का और जो है वो कारगल का तो देखें कारगल के मामने में तो आप और मेरा और जो आर्दू है उनका स्टांच सेम होगा हम कि तादाद में हम थोड़े कांप पाकिसान में बटाई तिंग फिरभी अब यह तदाद बढ़ती चारी है के हम एगडी करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर गांदी जी के बाद हमें हमेशा ही बात करता हूँ और तमाम चैनल इंडिया के बी बात करता हूं कि गांदी जी के अगर किसी को इसत दी जाती है, इतराम ते बुलाया जाता है पाकिसान में, हिम्दुस्तानी किसी बंदे को तो वाजपाई साथ है, तो वाजपाई साथ की जो रिस्पेक्ट है, वो हमारे हाँ उतनी ही है, और जो बिल्कुल हम एगरी करते हैं, कि उसमके आपकी तरफ से पहल होती है, हमारी तरफ से गल्तियां कुताहियां होती भी रही है, और मैं यह अपने बात भी नहीं कहता है, रीजेंट मैं ने एक किताब दुबारा शुकी पढ़ना, मैं आपको रेफरेंस भी देता हूं, ताकि कल को मेरे को पर पीका और FIA का इतलाग ना उठाया था जो तो हमारी गल्ती थी और हम नहीं बात भी देट बात भी रिसीवनी की, तो यह सारी चीजें हम अगरी करते हैं, लेकिन मैं रीसे टायम की बात पहरो और आपको समगीना पढ़ेगा, के पाकिस्तान की 2010 के बाद की पॉलीची को डिफरेंशियेट करें उससे पहले वाली से, हमार हम लोग एगरी करते हैं उससे आप से, वो माजी की मिसाले दे के आप हमे नही चुरतों मत बेचेना यार रोही साब, मतलब वो पुरानी बाते होगी, उसके दुरान की कारवाहियों नहीं के पालवामा आठक हो, उसके अंदर देखें, आम मुझे यूए यूएं की पाकिसान के बारे में जो राए मैं और आर्दुशी रखेंगे वो राये मूदी थाद नहीं रख सकते हैं चुक्के हम ग्राउंड में मौदी थाद में उस चीज का ज्यादा पता है तो यह चीजे हैं मजीद यह है कि मैं इससे आपके इतफाद करता हूं कि आपने हमेशा पह बिलकुल लेकिन रौहित अगर हम इस चीज़ को जोड़ कर देखें बिलावल भुटो जर्दारी के जो विजिट है उसके साथ तो जैसे मैं एक और पात करने जहूंगा लास्ट एक जुम्ला इन्हों ने बुचर ऑफ गुजरात वाला मूदी साब का रेफरेंस दे दिया बिलावल साब को तो बिलावल साब में उसकी इंटरनेशन एक प्लैट्फॉर्म पर दी है कि मैंने वो जो टर्म उठाई है वो हिंदुस्तान की अख़बारों से उन्होंने बकाईदा अख़बार का नाम भी लिया है याद नहीं है और उन्होंने पूरा इंटर्व्यू को साब के जो विजट है उसके साथ ही फॉरन आफिस के स्टेटमेंट के साथ ही यह अटाक हो जाता है इनको दोनों चीज़ों को आप साथ में समझते हैं या आपका ख्याल है कि यह दो अलग अलग वाक्ते हैं इन दोनों का आपस में कोई कनेक्शन नहीं है जी रॉइद पाइस्तान को एक्सपोर्टर और भी बोला गया था वह आटिकल्स नहीं पढ़ते हैं तो दूसरी बात है उनको बोलो पूरा बार पढ़ा करें तो वह अपने कंट्री को भी एक्सपोर्टर और बोले कर दें तो मुझे यह का लेक्टिव यूनों बेरी सेलेक्टिव अच् एक किसी ने बोला उसको कोट कर सकता न्यूस्पेपर अपने अपर तस केस नहीं लें मुझे पर हमेशा वैचिटली वर and यूज करता है मुबाइन तोर पशेसर हमारे और आपको का जो कानून तो रह अंग्रे जो की समाने का तो यह वह बोलते हैं कि उसने बोला कते तौर पर यह इसलिए बोला जाता है ताकि हम पे केस ना है हम बोलने है उसने बोला अब वो इस एलेजेटली को या मुवईना तोर को नहीं बढ़ पाए उन्होंने सीधे बुचलो गुजराती पड़ा कितनी समझदार आदिने बिलावल साब यहां पर लिखा जाता है मुवईना और यह चीज लिखा जाता है लेकिन रोहिद भाई मैं आपके तरफ आँगी कि वो कुश्चन जो था मेरा कि बिलावल साब के विजिट और यह इंसिडेंट या यह हाथसा जो है इसको आप समझते हैं कि एक ही चीज है या यह के दो अल तो तो बहुत सीरिस मैं यह नहीं बोल पाऊंगा कि इन दोनों का कनेक्शन है के नहीं है only the time will tell but then बहुत सारी चीज़े हमने देखी है मैं एक किताब थी मैं उस किताब का नाम आपको बता देता हूँ और किस्टिशन डिर्ट्रो को कोड किया तहिस्लामा वालं में और वह उसको कोड करके यह बोला ओल दिखा था कि उसामा ब लागन जे इंडिया पर टैक करने से फोर्सेश वहां से मूव होती इंडिया बॉडर की ओर और उसामा बें लादन भाग जाता तो ऐसा भी हो सकता है आइसा बी तो नीम अटुबुक मैं बूल रहों के ताब से और ऑथर का नाम भी दूँगा मैं अब जहां तक बात ये कि ये पूरे के पूरे डिजाइन में मुझे तो बहुत कम चांसेज लग रहे हैं कि जर्दारी बिलावल बुट्टो जर्दारी इंडिया आना चाहेंगे या आप आएंगे क्योंकि ये सिचेशन पर गड़ती आ रहे हैं गॉर्मेंट ऑफ इंडिया ने पिछली बार भी कोई रियाक्शन नहीं दिया था या समझेंगे आचा पद सत्यपाल मलिक जो बोल रहे हैं कि मुझसे बोला गया था चुप रहे हैं कौन था एक एक मिनिस्टर उसके बोला था सिर्फ सीधे रियाक्शन मोदी ने पहले दिन बोल दिया था कि मैं पाकिस्तान को जवाब दूँगा और जवाब अपने आक्शन से दूँगा और से नहीं दूँगा जो इन्होंने कोड किया कोवर्नस आपको कि यह कोई पैसिलिटी नहीं थ अब जब भी कभी टूप्स मूव्मेंट होती है यह भी टूप मूव्मेंट ही थी वो बाय रोड होती है अगर एक पटिकुलर टूप जो कि सिक्योरिटी के लिए जा रहा है उसको सिक्योरिटी के जरुरत पड़ जाए तो क्या सुरत हाले आप समझ दीजे फिर तो वेकार जब उन्होंने ये बोला कि चुप रहो बोलना मत तो मैं समझ किया ये यार ये कैनेडा ने करवाया है चाब रहे चीज़ ये गवर्नर साथ आफे ज़ाधा फरोसा करते यूए न से यह बड़ा अच्छा है तो आप, क्योंकि वो गवर्नर थे उस समय बिल्कुल सही, मुंबाई इटाक के टाइं का प्राइमिस्टर कौन था, वो ही साहब थे न, जिन्होंने बाद में बोला था क्या हम कैसा, तो उसको भी मांज लेते हैं, उसको तो आपने नहीं माना, उसको तो आपने सीधे होते हैं, अभी आपकी बात का रिप्लाइ लेती हूं, आजीम आप से, और क्यूंकि वो टाइम लिमिटेड है, शो का, तो इसलिए थोड़ा से कॉम्पैट कर के आप लोग बात कियेगा, लास्मे में यही पूछना चाहूंगे, कोई हल नजर आ रहा है, इंदोस्तान, पाकिस्तान की जो टेंशन चल रही है, या जब कभी लगता है कोई बात होगी, यहां से कोई मिनिस्टर या कोई बारत की तरफ जाने की बात करते हैं, तो इसके समके हाथ से हो जाते हैं, तो बी शेक्ष ने कोई भी बात किया, तो उसके बीचे लोजिक है, वो चाहे नवाश्रीक साब की इन्होंने रेफरेंस दे दिया, या किसी एक्स वाई जी का दिया, अगर वो उसी इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं, तो हम भी कहीं न कहीं उसके दिमेदार हैं, जब हमारे ऑफि स्लीम में बैटे वे लोग जो है, उनकी तादा दिन बादिन बढ़ती जा रही है, जो इस तमाम शतरंज को जो है, वो समझ रहे हैं, इस चकरवियू को समझ रहे हैं, इस खेल को समझ रहे हैं, हो चाहे हिंदुस्तान की तरफ से खेला जा रहे हैं, पाकितान की तरफ से खे और हम बैठ कर openly इस बात की discussion करते हैं कि हमें एक होना है, हम एक थे, और at least borders तो चले हैं, लाइदा हो गए, हम यह दी कहते हैं कि आप रहे हैं, लेकि at least, तालो कितने अच्छे होने चाहिए, कि हमारे दरमयान, जो trust का रिष्टा है, वो बरकरार रहे, और हमारा आना आ जाना, म अच्छे मीडिया, डिजिटल मीडिया, और जो एक progressive सोच वाले लोग हैं, हम तमाम, मेरा ख्याल है कि हमारा कहीं न कहीं, मेरे आप लोगों के तो बहुत जादा होंगे, चले, आप लोगों को अगर लोग सुनते हैं, तो चले, चार-पाई सो लोग मुझे भी सुनते होंग हिंदुस्तान के चुरन का जो नजरिया और जो हमें बेचा जा रहा है ना, बस बहुत प्लाना हो गया, पच्छतर साल में उसलिए हमें बरवाया है, तो हिंदुस्तान वाले लोग भी समझ रहे हैं, यार पाकिसान दुश्कनी बस हातम होनी चाहिए, तो मेरा ख्याल है कि बहुत अच्छी चीज़ और गुड़ल दम एक होंगे, बिल्कुल और लेकिन ऐसी बत नहीं आजीम, आपको बहुत लोग सुनते हैं, और बहुत लोग आपको पढ़ना भी चाहते हैं, लेकिन आपकी ट्वीट नजर नहीं आती, मुझे ये बताईए, ये क्या प्रॉब्ल वो एक कॉल कर दिया था, इच्तमा, जिसको फिर पवंदी लगा दी गई थी और उसको इजादत नहीं दी गई थी, लेकिन उससे मिलता ही आगे पीछे शायद कोई एक हिंदू फैस्टिबल था, जिसकी इजादत थी तो उसको पर नहीं हिंदू इजम और मतलब हिंदू सा जिसको बन करते हैं और मेरी ट्वीट और मेरा कोई एकाउंट लुए वह आपर नहीं आता है, तो रोहित को मेरी शिकायत है, कि आप अपनी एजंचिस को कहा कि मुझी साब को कहा कि मेरा अकाउंट यह वो इक दूसान में कुलाएं, बाकि मेरे आर्टिकल सो आप देखते र लिए जिए लिगलिग कोई बान